Hello students, आज हम लोग regulated power supply का practical करेंगे, यह regulated power supply के लिए kit है, इसमें यह regulated power supply का circuit diagram है, इस circuit diagram में यहां transistor लगे हुए है और jenna diode लगा हुआ है, जिसका use हम लोग voltage regulator के रूप में करते हैं यहां एक variable load लगा हुआ है, जिसको हम लोग इस knob की सहायता से vary कराते हैं, जब हम लोग इस knob को clockwise direction में घुमाते हैं, तो load बढ़ता है, और anti-clockwise direction में घुमाते हैं, तो load कम होता है जब load बढ़ता है, तो current कम होगा, और इस load को change करने के बाद भी, regulated power supply में हम लोग का load के across जो voltage होता है, वो same होता है, constant होता है, नियत होता है, वो change नहीं होता है तो इस voltage को major करने के लिए, यहाँ पर एक volt meter लगा हुआ है, ठीक है, इस volt meter में हम लोग देखेंगे, तो list count अगर count करते हैं, तो यह 10 division 5 के बराबर है, तो एक division हो जाएगा, 5 by 10 is equal to 0.5 के बराबर, ठीक है तो इस volt meter में एक division 0.5 volt के बराबर दिया हुआ है, अब यहाँ पर एक emitter भी लगा हुआ है, जिसका use हम लोग load current को major करने के लिए करते हैं, अब यहाँ भी हम लोग देख लेते हैं, list count कितना होगा, तो यह 10 division जो दिख रहा है, वो 10 के बराबर है, तो एक division हो जाएगा, 10 by 10, 1, अब unit देखेंगे तो यह milli ampere में है, milli ampere के बराबर, ठीक है, तो emitter का एक division 1 milli ampere के बराबर होगा इसमें, ठीक है, अब हम लोग इसका connection देखते हैं, कि नियमित power supply के लिए, regulated power supply के लिए, हम लोग connection कैसे करेंगे, तो नियमित power supply या regulated power supply के लिए, जब हम लोग वोल्ट मीटर के positive का connection यहाँ पर देखोगे, तो load के side में यहाँ पर V लिखा हुआ है, जहाँ पर उपर side वाला plus लिखा हुआ है, तो वोल्ट मीटर के positive का connection यहाँ से करेंगे, और वोल्ट मीटर के negative का connection यहाँ से करेंगे, ठीक है, अब emitter का देखते हैं, तो emitter के positive का connection यहाँ से करेंगे, और emitter के negative का connection यहाँ से करेंगे, और बीच में यह जो disconnected दिख रहा है, इसको हम लोग connect कर देंगे, ठीक है, तो हम लोग connection कर लेते हैं, इस वोल्ट मीटर के positive का connection यहाँ पे इसके positive से, उसके बाद negative का connection निगेटिव से, अब emitter का negative का connection निगेटिव से, और positive का connection पॉजिटिव से, और इन दोनों का हम लोग, जो disconnected है, उसको भी connect कर देते हैं, तो इस तरह से, regulated power supply के लिए connection हो चुका है, अब हम लोग क्या करेंगे, इस load को बढ़ाते जाएंगे, और उसके corresponding जो भी current आएगा, और voltage आएगा, उसको note करेंगे, तो regulated power supply के लिए मैं बताया था, कि load को जितना भी vary करा लो, जो उसका voltage होता है, उसके across जो भी voltage मिलता है, वो constant मिलता है, वो change नहीं होता है, नियत रहता है, ठीक है? तो अब हम लोग देखते हैं, इसका reading कैसे लेना है, रीडिंग लेने के लिए हम लोग इस load को बढ़ाते जाएंगे, और load current और load voltage को note करते जाएंगे, ठीक है? तो यहाँ पर हम लोग load को, इस knob को बढ़ाते हैं, और तब तक बढ़ाते हैं, जब तक हम लोग का load current 40 पे set नहीं हो जाता, जैसे ही set होगा, हम लोग volt meter से voltage को measure करेंगे, तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, तो यह देखो, यह 10 division 5 दिया हुआ है, और total 17 division है, ठीक है, तो मैं क्या बताया था, एक division 0.5 के बराबर होता है, तो 17 division कितने के बराबर होगा, 8.5 volt के बराबर होगा, ठीक है, तो हम लोग उसको stable में note कर लेते हैं, कैसे, हम लोग का load current, 40 था, और voltage कितना आया, 8.5, ठीक है, वैसे ही, फिर से हम लोग क्या करते हैं, load को बढ़ाते हैं, कब तक बढ़ाते हैं, जब तक load current 35 पे set नहीं हो जाता, जैसी 35 पे set होगा, हम लोग फिर से इस volt meter से voltage का reading ले लेते हैं, तो यहाँ पर देखेंगे, तो अभी किते division पे हैं, अभी भी 17 division पे है, तो 17 into 0.5, 8.5 volt, ठीक है, उसको फिर से हम लोग इस table में note कर लेते हैं, जब load current 35 था, तो भी voltage आ रहा है, 8.5, फिर से हम लोग क्या करते हैं, इस load को बढ़ाते हैं, और load को बढ़ा कर, load current को हम लोग 30 पे set करते हैं, 30 पे set करने के बाद, फिर से voltage को note करते हैं, तो volt meter पे voltage का reading फिर से 8.5 volt आ रहा है, तो हम लोग उसको फिर से table पे note कर लेते हैं फिर क्या करेंगे same procedure फिर से इस load को इस knob को फिर से इतना बढ़ाएंगे कि emitter का reading 25 पे set हो जाए ठीक है फिर से हम लोग voltmeter का reading लेंगे और voltmeter का reading अभी भी 8.5 volt आ रहा है ठीक है फिर से हम लोग क्या करेंगे load को फिर बढ़ाएंगे जब तक कि हम लोग का load current 20 पे set नहीं हो जाता और जैसे 20 पे set होगा हम लोग voltmeter का reading ले लेंगे तो अभी भी voltmeter का reading 8.5 volt आ रहा है फिर हम लोग क्या करेंगे फिर से knob को बढ़ाएंगे बढ़ाने के बाद कब तक बढ़ाएंगे जब तक load current 15 पे set नहीं हो जाता जिसे 15 के set होगा हम लोग voltmeter से voltage measure कर लेंगे तो अभी भी 8.5 volt ही आ रहा है ठीक है फिर से क्या करेंगे फिर बढ़ाएंगे knob को फिर 10 पे set करेंगे load current को और voltage को note करेंगे अभी भी 8.5 volt ही आ रहा है तो मैं क्या बताया था हम लोग load को कितना भी बढ़ा लें हम लोग का जो load के across voltage होता है वो constant रहता है change नहीं होता है ठीक है तो अब हम लोग load current और load voltage के बीच में graph draw करते हैं तो इसके लिए x-axis पर हम लोग load current लेते हैं यह हम लोग का x-axis है x-axis पर load current लेते हैं load current milliampere में है यह ठीक है और y-axis पर voltage लेते हैं यह हम लोग का y-axis हो गया इसमें voltage लेते हैं voltage अब हम लोग scale ले लेते हैं तो x-axis पर load current है तो load current के लिए हम लोग मालो एक box one box equal to 10 ले लेते हैं 10 milliampere ले ले लेते हैं scale x-axis one box equal to 10 milliampere ले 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 लेते हैं ठीक है और y-axis पर y-axis पर हम लोग one box equal to one volt ले ले लेते हैं य-axis one box equal to one volt ले लेते हैं ठीक है तो x-axis पर मालो यह 0 है तो x-axis पर one box equal to 10 milliampere है यह पर 10 लिख देते हैं 20 30 40 50 और 60 यहां तक ले लेते हैं उसके बाद y-axis पर one box equal to one volt है तो यह हमनों को 0 है 1 2 3 4 5 6 7 8 और यह 9 ठीक है तो अब देखो load current 10 milliampere के लिए voltage किता दिया हुआ है 8.5 तो हम लोग क्या करते हैं 10 के लिए हम लोग का voltage दिया हुआ है 8.5 तो यह कुछ यहां पर आएगा ठीक है उसके बाद 15 के लिए 8.5 तो यह हम लोग 15 का लाइन है फिर से यहां पर आएगा 8.5 20 के लिए 8.5 तो 20 वाले लाइन पर 8.5 उसके बाद 25 के लिए भी 8.5 है 30 के लिए भी 8.5 और 35 के लिए 8.5 और लास्ट में 40 के लिए भी 8.5 आया है ठीक है तो इस तरह से हम लोग एक लाइन ट्रॉ कर लेते हैं यहां पर यह हम लोग का करवाया ठीक है जो की एक कॉंस्टेंट लाइन है किसके लिए regulated power supply के लिए अब हम लोग next देखेंगे unregulated power supply के लिए अन्यमित power supply के लिए ठीक है तो kit same रहेगा हम लोग को इसमें change कहां पर करना है तो change करने के लिए यह जो connection है जो की हम लोग regulated power supply में connect कर दिये थे इसको हम लोग को हटा देना है remove कर देना है और current के positive का connection direct हम लोग को यहां से कर देना है है तो हम लोग को क्या करना है हम लोग को इस current meter के positive connection यहां से कर देना है और negative connection यहां से था voltmeter के positive connection यहां से negative connection यहां से था ठीक है तो हम लोग के unregulated power supply के लिए connection हो चुका है अब हम लोग reading कैसे लेंगे फिर से वैसे same लेंगे हम लोग load को बढ़ाते जाएंगे current को note करेंगे और voltage को note करेंगे तो यह unregulated power supply है मतलब unregulated power supply है इसमें जैसे जैसे हम लोग load को बढ़ाते हैं हम लोग का voltage भी धीरे धीरे बढ़ते जाता है ठीक है तो इसको हम लोग note करेंगे एक table में अब देखते हैं reading कैसे लेना है तो यहां पर देखो यह connection हो चुका है हम लोग का unregulated power supply के लिए तो जैसे ही हम लोग switch को on करेंगे kit को on करेंगे यहां पर देखते हैं तो यह हम लोग का emitter है emitter का reading देखेंगे तो यहां पर आ रहा है 50 ठीक है और उसके corresponding voltage का reading देखते हैं तो यहां पर देखोगे तो voltage का reading आ रहा है देखो तो यहां से यहां तक 21 division है 21 division और एक division होता है 0.5 के बराबर तो यह कितना हो जाएगा 10.5 volt ठीक है तो इसको हम लोग table में note कर लेते हैं तो current कितना था 50 mA और voltage 10.5 volt ठीक है फिर हम लोग क्या करेंगे फिर से load को बढ़ाएंगे इस knob को clockwise direction में घुमा कर ठीक है उसके बाद load current को हम लोग जैसी 40 पे आता है हम लोग voltage को voltmeter से note कर लेते हैं तो यहाँ पर देखोगे voltmeter में तो यहाँ से यहाँ तक देखो कितना division है यहाँ तक 20 उसके बाद 21, 22 division है और 0.5 से multiply करोगे तो कितना आएगा 11 ठीक है 11 वोल्ट तो इसको हम लोग table में note कर लेते हैं फिर से load current क्या है इसमें 40 mA और voltage हम लोग आ गया 11 वोल्ट ठीक है फिर से हम लोग load को बढ़ाएंगे current को 30 mA तक लाएंगे उसके बाद voltage को note करेंगे तो अभी आ रहा है 11.5 वोल्ट ठीक है फिर हम लोग knob को बढ़ाएंगे load को बढ़ाएंगे current को 20 पे set करेंगे और voltage को note करेंगे तो यहाँ पर अगर देखें तो देखो कितना division आ रहा है यहां से यहां तक तो 1,2,3 ऐसे करके यहां तक आ रहा है 20 और उसके बाद 21,22,23,24 आ रहा है ठीक है 24 आ रहा है इसको 0.5 से multiply करेंगे तो आएगा 12 वोल्ट ठीक है इसको हम लोग table में note करेंगे तो load current अभी है 20 और voltage आया 12 वोल्ट फिर से हम लोग knob को load को बढ़ाएंगे load current को 10 पर fix करेंगे और voltage को major करेंगे तो अभी हम लोग का voltage आ रहा है 12.5 वोल्ट ठीक है अब हम लोग graph draw करेंगे load current और voltage के बीच में तो हम लोग x-axis पर load current को लेते हैं यह हम लोग का x-axis है यहां पर load current को लेते हैं mili ampere में यह और y-axis पर हम लोग voltage को लेते हैं ठीक है अब scale लेंगे तो x-axis पर load current है तो उसके लिए लेते हैं x-axis पर 1 box equal to 10 mili ampere लेते हैं ठीक है और y-axis पर 1 box equal to 0.5 लेते हैं ठीक है तो हम लोग x-axis से 0 से start करते हैं उसके पाद 1 box कितना है 10 mili ampere तो 10 20 30 40 50 और यह 60 तक लेते हैं और y-axis पर 1 box equal to 0.5 है हम लोग मान लोग 10 से start करते हैं तो यह 10.5 हो जाएगा 11 11.5 12 और 12.5 और 13 मी ले लेते हैं ठीक है अब देखो यहां पर जब हम लोग को लोड करें 10 है तो voltage 12.5 है तो लोड करें जब हम लोग 10 है तो voltage 12.5 है यहां पर आएगा लोड करें जब हम लोग 20 है voltage 12 20 पे voltage 12 आ रहा है 30 पे 11.5 40 पे 11 और 50 पे आ रहा है 10.5 तो हम लोग का graph कैसे बन रहा है decreasing order में कुछ इस तरह से जब हम लोग को मिलाएंगे तो यह कुछ इस तरह से graph बनेगा इसका इसका graph अन्रेगुलेटेड पावर सप्लाई मतलब अन्यमित पावर सप्लाई के लिए ठीक है तो यह हम लोग का regulated power supply or unregulated power supply का ठाक्तिका अन्यमित हुआ. Thank you.